Hello and welcome to KUNDRA CLASSES, and today the topic of discussion is again problem solving. और उस प्रॉब्लम सॉल्विंग में हम लोग स्ट्रिंग के क्वेश्चन कर रहे हैं। यहाँ पे हम आपको एक क्वेश्चन कराएँगे डिजिट कोड, जिसको मैं आपको कराने वाला हूँ। इसका क्या मतलब है, इस क्वेश्चन को पढ़ेंगे और इसका python कोड करके देखेंगे। और ये सारे के सारे प्रॉब्लम आपको TCS, NQT, InfyTQ में प्रॉब्लम्स में मिलेंगे, तो, कोडिंग राउंड में। तो ये आपको बहुत ध्यान रखना है कि कोडिंग के राउंड के किस क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व करना है। फाइन, तो आपको क्या दिया है, गिवन टू स्ट्रिंग्स। यहाँ पे आपको दो स्ट्रिंग दी है, given two string containing digit, given, given two strings containing digit, alphabets and special character. तो आपको दो स्ट्रिंग दी है, तो उन दो स्ट्रिंग्स में क्या है, दो स्ट्रिंग दी है, उसमें डिजिट्स भी है, अल्फाबेट्स भी है, स्पेशल कैरेक्टर भी है, डिजिट्स, अल्फाबेट्स, स्पेशल कैरेक्टर सब कुछ है। फाइन, तो दो स्ट्रिंग दी है, ठीक है। जनरेट अ डिजिट कोड, आपको एक डिजिट कोड बनाना है by extracting the digit from the string such that. अब उन स्ट्रिंग्स में से, ये जो आपको स्ट्रिंग दी है इसमें से डिजिट्स निकालने हैं, इनमें से डिजिट्स को बाहर निकालना है और एक कोड बनाना है such that digit code has a digit from first string followed by digit from the second string. क्या मतलब है इसका, मैं समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए आप सैंपल इनपुट देखिए, यहाँ पे आपको दो स्ट्रिंग दी है, एक ये और एक ये। अब इन दोनों में आपको क्या है, अल्फाबेट्स भी है, न्यूमेरिक भी है और स्पेशल कैरेक्टर भी है। फाइन, अब आपको एक कोड बनाना है जो क्या हो, उसका कोड किस तरीके से, पहली डिजिट का, पहली स्ट्रिंग का पहला डिजिट, फिर दूसरा। अब देखिए पहले क्योंकि पहला जीरो है इसलिए यहाँ पे जीरो नहीं आ रहा, पहला इसका टू है तो ये टू आ गया। फिर हम यहाँ चलेंगे, पहला वन है तो यहाँ पे वन आ गया, फिर इसके बाद नाइन आ रहा है तो फिर ये नाइन आ गया, फिर हम आगे चलेंगे थ्री आ रहा है तो फिर थ्री आ गया, फिर हम नेक्स्ट पे आएँगे सेवन आ रहा है तो सेवन आ गया। अब इसके बाद तो कुछ बचा ही नहीं, अब ऊपर यही बचा है फोर और एट, तो फोर और एट एक साथ आ गया। क्लियर, ये बात आपको समझ में आ गई। तो आपको एक इस तरीके से कोड बनाना है, इस तरीके का कोड बनाना है। तो मैं आपको यहाँ पे कुछ चीजें समझाऊँगा जो बहुत इंपॉर्टेंट है। Let's see the code of this, uh, particular, uh, program और दिस पर्टिकुलर प्रॉब्लम। सो ये कोड है और इस कोड में हमने कुछ लैम्डा फंक्शन का इस्तेमाल किया है। तो let's start with, uh, that particular code. Fine, okay, तो लेट्स स्टार्ट। अब हम इसको चलने, uh, स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं। अब ये कोड क्या है, अब आप ध्यान से देखें। हमने एक इनपुट ले लिया, तो, uh, माई स्ट्रिंग, आपको पता है इनपुट, इनपुट क्या होता है, बाय डिफॉल्ट स्ट्रिंग होता है, तो हमने ये इनपुट ले लिया, मान लो ये इनपुट ले लिया, फाइन, तो एक ये इनपुट ले लिया और दूसरा इनपुट मैंने ये ले लिया, फाइन, तो दो मैंने इनपुट ले लिए जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, फाइन, ओके। अब देखो क्या किया, सबसे इंपॉर्टेंट बात है, सबसे इंपॉर्टेंट है ये लिस्ट है, फिर फिल्टर है, फिर लैम्डा है। What is lambda? तो लैम्डा एक एनोनिमस फंक्शन होता है। सबसे पहले मैं आपको लैम्डा पढ़ाता हूँ। तो लैम्डा एक एनोनिमस फंक्शन होता है, जैसे अगर आपने, अ, सी प्लस प्लस पढ़ा है उसमें इनलाइन फंक्शन होता है। तो इनलाइन फंक्शन एक फंक्शन होता है जो which is expanded in a line, और सी लैंग्वेज में मैक्रो बोलते हैं जिसे, मैक्रो, ठीक है। तो मैक्रो आप कहो, चाहे उसको इनलाइन फंक्शन करो, और python में हम उसको बोलते हैं लैम्डा फंक्शन। तो लैम्डा एक, एक लाइन का, सिंगल लाइन का फंक्शन है। अब लैम्डा फंक्शन मुझे लिखना है तो मैं कैसे लिखूँगा, प्लस के लिए तो मैं लिखूँगा L A M B D A lambda, ठीक है, लैम्डा फंक्शन लिखूँगा मैं। और फिर यहाँ पे सपोज करो मैंने यहाँ पे लिख दिया ए, फाइन, और फिर मैंने लगाया कोलन और फिर मैंने लिख दिया ए प्लस फाइव। इसका क्या मतलब हुआ अब मैं आपको समझाता हूं। अब मैंने प्रिंट के अंदर गया, प्रिंट के अंदर, और मैंने कॉल किया, मैंने यहां पे लिखा x is equal to lambda a colon a plus five और मैंने पास कर दिया एक्स फाइव। तो आप पता है क्या होगा, ये ए की जगह क्या आ गया, ये आर्ग्यूमेंट जो है वो फाइव हो गया। तो यहाँ पे फाइव में ये फंक्शन है और ये उसका एक्सप्रेशन है, तो जो भी आपने ए की वैल्यू दी है वो उसमें उठ जाएगा। तो फाइव में फाइव हो गया टेन, तो एक्स में टेन आ गया, तो आंसर आपको टेन प्रिंट हो जाएगा, फाइन। तो ये लैम्डा फंक्शन है, मैं आपको एक जिस्ट दे रहा हूँ, फाइन। तो ये तो हो गया लैम्डा फंक्शन। अब दूसरा एक फंक्शन है फिल्टर फंक्शन। तो what is filter function? Filter function एक ऐसा फंक्शन है जिसमें दो आर्गुमेंट पास होते हैं। तो पहला फंक्शन क्या हो, पहला तो उसमें होता है फंक्शन, पहला आर्गुमेंट होता है फंक्शन और दूसरा होता है इटरेबल, किसको इटरेट करना। तो ध्यान से समझ-, समझना, मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि फिल्टर फंक्शन क्या होता है। फिल्टर फंक्शन एक ऐसा फंक्शन होता है जिसमें दो पैरामीटर पास होते हैं। मैं लिख रहा हूं फिल्टर फंक्शन एक ऐसा फंक्शन होता है जिसमें दो, एक तो होता है फंक्शन कि क्या फंक्शन की बॉडी कहां जाना है, क्या काम करना है, और इटरेबल किसके ऊपर इटरेट करना है, इटरेबल, ठीक है। अब ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, तो अब अगर इस फिल्टर फंक्शन को देखो तो ये पहला फंक्शन ही तो है लैम्डा फंक्शन, और ये लैम्डा फंक्शन किसके ऊपर इटरेट करना है, इटरेबल क्या है, मेरी लिस्ट है, ये हमारी स्ट्रिंग है, इसके ऊपर इटरेट करना है। तो करना क्या है, करना क्या है, ये करना, ये काम करना है। तो क्या काम करना है, ध्यान से देखो भैया। मैंने कहा कि मैंने my string one, my string one में क्या पढ़ा, ये दिया, तो मैंने कहा भाई माई स्ट्रिंग वन लो, हाँ उसने बोला ठीक है जी माई स्ट्रिंग वन लेते हैं। तो माई स्ट्रिंग वन में क्या था, whatever A zero B one dollar C three whatever it is, वो था। कह रहा है माई स्ट्रिंग लो, इटरेबल लो और इसमें लैम्डा फंक्शन लगाओ। तो मैंने कहा लैम्डा फंक्शन क्या कर रहा है, कह रहा है ये जो तुम एक एक कैरेक्टर उठा रहे हो ना यहां से, इसको चेक करो क्या ये डिजिट है। अगर कंडीशन ट्रू है, भाई ऑब्वियस अगर कंडीशन ट्रू है तो उसको लिस्ट में डाल दो। तो ए क्या डिजिट है, नहीं, ठीक है। जीरो क्या डिजिट है, हाँ डिजिट है। तो इस तरीके से होगा क्या, जब ये फंक्शन चलेगा तो एक लिस्ट बन जाएगी और जितने भी डिजिट है, क्योंकि फाइनली हमें डिजिट ही तो चाहिए, तो जितने भी डिजिट है वो सारे बाहर निकल जाएंगे। तो zero one then three then four और देन एट। इसी तरीके से जब ये वाली माई स्ट्रिंग टू चलेगी, that is B two C nine star T seven, तो ये क्या करेगा, पहला उठाएगा, वो चेक करेगा क्या डिजिट है, नहीं, कंडीशन फॉल्स। अब वो दूसरे को करेगा क्या ये डिजिट, हाँ डिजिट है, तो उसको भी दूसरी लिस्ट बन जाएगी। तो नम टू, तो नम वन तो बन गई एन यू एम, नम वन तो बन गई ये, और num two, num two N U M, num two बन गया आपका ये। अब नम टू में क्या आ गया, नम टू में आ गया टू नाइन और सेवन, ये डिजिट्स आ गए आपके, फाइन। तो दो लिस्ट बन गई जिसमें सिर्फ डिजिट अलग होके आ गया, क्योंकि आपका काम ही यही है ना, आपका काम क्या है, आपको एक डिजिट कोड बनाना है, फाइन। अब मैंने क्या किया, आंसर नाम की एक एम्प्टी स्ट्रिंग ले ली, ले ली भाई, आंसर नाम की एक एम्प्टी स्ट्रिंग ले ली तो ले ली। अब कह रहा है फॉर I in range. अब बताओ भाई, हमारे पास हमारे हम इसका इसका कोड कैसे बनाना था, पहले की पहली डिजिट, फिर दूसरे की पहली डिजिट, फिर पहले की दूसरे की पह, दूसरी डिजिट दैट इज वन, फिर दूसरी दूसरी डिजिट, फिर यही तो आंसर आ रहा था टू वन, क्योंकि जीरो इग्नोर हो रहा था, फिर थ्री, फिर सेवन, और उसके बाद इसमें कुछ बचा ही नहीं तो फोर एट। तो ऑब्वियसली ये लूप कहां तक चलेगा, मिनिमम तक ही तो चलेगा, तो जो लिस्ट मिनिमम उसी तक तो चलेगा। तो कह रहा है for I in range minimum of length of nums और लेंथ ऑफ नम्स टू, तो इसकी लेंथ कितनी है वन टू थ्री फोर फाइव, और इसकी लेंथ कितनी है तीन, तो दोनों में मिनिमम क्या है तीन, तो आंसर किसका कितना आ गया तीन। तो ये फंक्शन कहां तक चलेगा, ये लूप कहां तक चलेगा, जीरो से लेकर टू तक चलेगा। एक वैल्यू होगी इसकी जीरो, एक वैल्यू होगी वन, एक होगी टू, क्योंकि मिनिमम तीन ही है इसका। फाइन, ये तो तो समझ में आ रहा होगा। अब देखो क्या करना है, कह रहा आंसर में, आंसर जो एक एम्प्टी स्ट्रिंग थी, मैं लिख दे रहा हूं, आंसर एक एम्प्टी स्ट्रिंग थी, इसमें जोड़ दो क्या, नम वन में से पॉप करो जीरो, जीरो मतलब पहले एलिमेंट को पॉप करो, तो जब पहले एलिमेंट को पॉप करेंगे तो जीरो जीरो आ गया। अब नीचे गए, आंसर में ऐड करो नम टू का, नम टू में क्या है टू, जीरो करेक्टर को पॉप, जीरो में जो पॉप करो तो टू, टू पॉप करके टू यहां पे आ गया। क्लियर, ये बात आपको समझ में आ रही होगी। फिर फिर ना देखो अब फिर वो क्या करेगा, अब फिर ऊपर लूप जाएगा, तो आई की वैल्यू कितनी हो गई वन, भाई आई की वैल्यू हो गई वन, अब वन हो गया तो नम्स वन, नम्स वन मतलब नम्स वन वाली लिस्ट में से पॉप करो जीरो, क्योंकि ये तो निकल चुका है। अब इस जीरो में क्या पड़ा है वन, तो यहाँ पे वन आ जाएगा। फिर आंसर में उसी में नम्स टू में से पॉप करो जीरो, क्योंकि ये निकल चुका है, तो वो नाइन, तो वो नाइन ऐड करेगा। फिर आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी टू हो जाएगी। फिर वही करेगा नम्स वन में से ये भी जा चुका है, पॉप करो जीरो एलिमेंट, इसमें जीरो पोजीशन पे क्या है थ्री, तो यहाँ पर थ्री आ जाएगा। फिर इसमें से पॉप करो, ये जा चुका है सेवन, तो यहाँ पे सेवन आ गया। क्लियर, अब ये लूप खत्म, लूप फॉल्स हो गया, लूप से बाहर आ गया, तो अब वो लूप से बाहर आ गया। तो जब वो लूप से बाहर आया, देखो तीन वैल्यू चल चुके हैं, अब लूप से बाहर आया, लेकिन क्या मेरी स्ट्रिंग पूरी हो गई है, क्या मेरा कोड बन गया? नहीं, कोड में तो अभी वो भी करेक्ट बच गए डिजिट जो अभी बचे हुए हैं, तो ये फोर एट तो अभी बचा हुआ है ना, फोर एट तो अभी बाहर नहीं निकला, तो वही कर रहा है। तो ये ज्वाइन मैंने अभी अभी आपको समझाया था पिछले कोड में। तो ज्वाइन क्या है, क्या करता है, अगर आप सिर्फ नम्स को कर देंगे तो वो लिस्ट बनाएगा, और ज्वाइन क्या करेगा, उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर देगा। तो कह रहा है कि आंसर में जोड़ दो, भाई आंसर में ऑलरेडी इसने आंसर में जोड़ दो नम्स वन को, तो नम्स वन में क्या पड़ा है फोर एट, अगर लेंथ ऑफ नम्स वन जीरो से बड़ी है, हाँ हाँ बिल्कुल लेंथ ऑफ नम्स वन अभी भी जीरो से बड़ी है, दो है, तो कह रहा है इसको जोड़ दो ना, तो मैंने इसको जोड़ दिया, तो ये हो गया फोर एट। क्लियर, तो हमने जोड़ दिया। एल्स, एल्स नम टू को जोड़ दिया, अगर ये बचा होता तो उसको जोड़ देते, अदरवाइज मैं इसको जोड़ देता, तो इसको मैंने जोड़ दिया, तो फाइनली ये काम जुड़ गया, तो फोर एट जुड़ गया। अब बाहर आके मैंने क्या किया, आंसर को प्रिंट करा दिया इंटीजर के फॉर्म में, तो ये आपका आंसर आ गया। तो जो आपका आंसर आ रहा है यहाँ पे जीरो नहीं आएगा क्योंकि ये नहीं है। क्लियर, तो यहाँ तक बात मुझे आपको समझानी थी जो मैंने आपको समझाया, तो मैं डिस्कार्ड करता हूँ इसको। तो फिलहाल ये मुझे समझाना था कि ये डिजिट कोड हमने कैसे क्रिएट किया। अब मैं इसको रन करा के भी आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाए कि ये काम हो कैसे रहा है, हो भी रहा है या नहीं हो रहा। ध्यान से तो चलते हैं हम लोग अपने कोड की तरफ। मैं इसको कोड करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने आपको पिछला कोड दिखाया था, यहाँ पे मैं आपको ये कोड दिखाता हूँ, कंट्रोल we, और मैं इसी में से इनपुट यही ले लेता हूँ ताकि देख लेता हूँ इनपुट आ रहा है या नहीं आ रहा। तो ये जो दो इनपुट थे मेरे, कंट्रोल सी, ये इनपुट को भी मैंने ले लिया। तो मैं देखना चाह रहा हूँ two one nine three seven four eight आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो मैंने इसको रन कराया, और यहाँ पे मैंने ये इनपुट पेस्ट किया और ये देखिए 2193748, ये बिल्कुल सही है। What I will say, thank you so much for watching KUNDRA CLASSES। What, please like, subscribe and share the channel. ये TCS के लिए, इन्फोसिस के लिए, किसी भी कोडिंग, uh, कंपटीशन के लिए ये, uh, दोनों ही क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। So thank you so much for watching, thank you, thank you so much, thank you so much.